नमस्ते, welcome to my channel Polymath Agro Solution Services. जैसा कि आप कुछ वीडियो से देखते आ रहे हैं कि हमने टोटली अपना जो ध्यान है वो mushroom Cultivation पे इस वक्त लगाया हुआ है और अब हम जो वीडियो बनाने जा रहे हैं वो ऑन हाई डिमांड है, जिसमें बड़ी लोगों की क्वेरीज भी आई, क्वेश्चंस क्वेश्चंस भी आए मेरे पास भी कौन कौन से केमिकल हमें mushroom industry में यूज़ करने चाहिए, किस किस टाइम पे यूज़ करने चाहिए। तो आज जो हम आपके पास साथ वीडियो लेके जा रहे हैं बहुत लंबी होने वाली है, बट इन वीडियोस को मैं पार्ट्स में अपलोड करूंगा। तो फर्स्ट पार्ट जो हम बना रहे हैं वीडियो का वो है डिसइनफेक्टेंट। कौन कौन से डिसइनफेक्टेंट हम mushroom industry में यूज़ करते हैं और उनका क्या क्या बेनिफिट है, आइए देखते हैं।
जैसा कि अभी मैं डिस्कस कर रहा था अभी mushroom industry में कौन कौन से केमिकल हम यूज़ करते हैं, तो इसको क्लैरिफाई करने के लिए हमने इसको पांच कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया है। सबसे पहले आता है disinfectants, then fungicides, then antibiotics, insecticide, pesticides and growth promoters. तो इस वीडियो में जो मैं डिस्कस करने जा रहा हूं आप लोगों के साथ वो है डिसइनफेक्टेंट। डिसइनफेक्टेंट होते क्या हैं? डिसइनफेक्टेंट एक वो केमिकल या कंपाउंड या ग्रुप ऑफ केमिकल या ग्रुप ऑफ कंपाउंड हैं जो किसी भी अनवांटेड एल्गा, बैक्टीरिया, फंजाई, वायरस और यहाँ तक कि नेमेटोड्स को भी किल करने में हेल्प करता है, कंट्रोल उसकी कंट्रोल करता है उनको। और अगर हम mushroom रिलेटेड देखें तो कंपोस्ट एक already highly nutrient nutrient full of nutrient होती है कंपोस्ट। तो जहाँ पे भी कंपोस्ट कहीं पे किसी फ्लोर के साथ टच कर गई या किसी स्ट्रक्चर के साथ टच कर गई या किसी इक्विपमेंट के साथ टच कर गई तो वहाँ पे अनवांटेड माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो कर जाते हैं, तो वो उनको भी किल करने में ये हेल्प करता है। समटाइम हम फुट टिप्स में और मैट्स में भी हम डिसइनफेक्टेंट्स को यूज़ करते हैं। फॉर अगर आपका कोई भी आदमी जो कंपोस्ट यार्ड में काम करता है और वो mushroom फार्म में मूव करता है तो इससे ट्रांसमिशन ऑफ डिजीज़ या इन्फेक्शन ट्रांसमिशन रहता है, तो उसको भी ये कंट्रोल करती है। अब डिसइनफेक्टेंट भी की कुछ प्रॉपर्टीज हैं। सबसे पहले आ गया inactivation of disinfectant in by organic matter. Inactivation means भी जो डिसइनफेक्टेंट है बहुत हाईली रिएक्टिव कंपाउंड है। इनकी हाई रिएक्टिविटी होने के कारण अगर आपके ग्रोथ रूम में कुछ भी ऑर्गेनिक मैटर पड़ा है तो ये उसके साथ भी रिएक्ट कर जाएंगे, जिससे इनकी जो एक्टिविटी है वो रिड्यूस हो जाती है। अब कौन सा ऑर्गेनिक मैटर पड़ा हो सकता है ग्रोइंग रूम में, जैसे कि पीट, कोकोपीट बच गई आपकी केसिंग सॉइल से, या कुछ कंपोस्ट रेसिड्यू पड़े हुए हैं, या mushroom डेब्रीज पड़ी हुई हैं, तो ये उनके साथ भी रिएक्ट करके जो इसकी एक्टिविटी है रिड्यूस हो जाती है। कुछ ऐसे डिसइनफेक्टेंट है जो ज़्यादा ससेप्टेबल हैं अपनी एक्टिविटी लॉस करने को, for example hypochlorite, quaternary ammonium compound, ये ज़्यादा ससेप्टेबल हैं, अपनी एक्टिविटी लॉस ज़्यादा जल्दी कर देते हैं।
फिर उसके बाद ये एक बड़ा रिकमेंडेड है भी जब भी आप डिसइनफेक्टेंट यूज़ करें तो आपका जो सरफेस है वो कम्प्लीटली क्लियर होना चाहिए, ग्रोइंग रूम कम्प्लीटली साफ होना चाहिए, वहाँ पे कोई भी डेब्रिज नहीं होनी चाहिए या पीट या कंपोस्ट या कोई भी ऐसा ऑर्गेनिक कंटेमिनेशन नहीं होनी चाहिए। अगर है तो पहले उसको आप रूम को साफ कर लें। अगर आप साफ नहीं कर रहे तो आपकी कैलकुलेशन ऐसी होनी चाहिए भी आप उस जो मटेरियल पड़ा है उसकी जो एक्टिविटी रिड्यूस ना हो और आपका डिसइंफेक्शन प्रॉपरली वर्क करे। कई बार क्या होता है, मशरूम के ऊपर एक बड़ी स्टिकी लेयर होती है बायोफिल्म की, और वो बायोफिल्म भी कई बार अटैच हो जाती है। तो कई बार हम फोम सरफेस से लेके foam cleaning agent, foam based कोई इंडस्ट्रियल क्लीनिंग एजेंट लेके भी हम रूम की वॉशिंग करते हैं और उसके बाद हम डिसइंफेक्टेंट यूज करते हैं। नेक्स्ट है डेपोजिशन ऑफ रेसिड्यू। अब हम मशरूम इंडस्ट्री में ऐसे कोई भी डिसइंफेक्टेंट यूज नहीं करते जिसके रेसिड्यू बच जाएं, जैसे quaternary ammonium compound, phenolic phenolics हो गए, या कुछ ऐसे डिसइंफेक्टेंट जिनमें सिल्वर होता है, इनके रेसिड्यू बच जाते हैं कमरे में, तो ये हम नहीं यूज करते। देन कोरोजी कोरोसिवनेस, कोरोसिव कितने ज़्यादा रिएक्टिव है। अब क्या होता है, आप का जो सरफेस है उसमें मेटल है, एल्युमिनियम है, स्टेनलेस स्टील है, गैल्वेनाइज स्टील है, ये सोड जैसे Sodium hyperchlorite है, ये आपका पर एसिटिक एसिड है, ये इसके साथ रिएक्ट करता है और क्रोजन कॉज कर देता है। तो हमें वो आपको चूज करना भी आप कौन सा यूज़ करें। ज़्यादा मशीनरी पे से हम इन डिसइंफेक्टेंट्स को यूज़ नहीं करते, हम सिर्फ प्लास्टिक कंटेनर्स में और कंक्रीट एरिया पे ही हम इसे यूज़ करते हैं। अब कौन कौन से डिसइंफेक्टेंट जो मार्केट में अवेलेबल हैं और जो हम मशरूम इंडस्ट्री में यूज़ करते हैं, तो सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला डिसइंफेक्टेंट है Formalin. फिर Potassium permanganate यूज़ करते हैं, calcium hypochlorite, sodium hypochlorite, hydrogen peroxide, quaternary ammonium compound, Bordeaux mixture and sodium chloride. ये वो कॉमन डिसइंफेक्टेंट हैं जो हम यूज़ करते हैं। सबसे पहले हम Formalin को डिस्कस करेंगे। जब हम स्पॉन रन कर देते हैं, स्पॉन रन हमारा शुरू होता है, हम रूम फिल करते हैं। रूम फिल करने के इंस्टेंट बाद हम टू परसेंट Formalin सोल्यूशन स्प्रे करते हैं एज अ डिसइंफेक्टेंट। उसके बाद हर तीसरे चौथे दिन five percent formalin, point five percent, sorry, point five percent formalin हम इंडस्ट्रियल Formalin हम स्प्रे करते हैं रूम में। जब हम केसिंग प्रिपेयर करते हैं तो टू परसेंट Formalin सोल्यूशन डालते हैं, फॉलोड बाय उसके ऊपर जब सारी Formalin बन जाती है पॉइंट फाइव परसेंट Formalin का स्प्रे करके उसको पॉलीथीन से कवर कर देते हैं ट्वेंटी फोर आवर के लिए।
देन जितने भी आपके इक्विपमेंट्स हैं उनको हम दो परसेंट Formalin से वॉश करते हैं। जब हम केसिंग अप्लाई कर देते हैं, केसिंग कर दी आपने, केसिंग करने के बाद फिर हम दो percent formalin solution forty percent formalin का हम स्प्रे करते हैं रूम के अंदर और आठ से दस घंटे हम रूम क्लोज रखते हैं। एंट्री करने से पहले हम थोड़ा रूम को वेंटिलेट कर देते हैं और उसके ये आठ से दस घंटे नेसेसरी हैं ताकि जो निमेटोड्स हैं, माइकोगोन्स हैं या वर्टिसीलियम के जो स्पोर्स हैं वो इजीली किल हो जाए। जो आपकी मशीनरी है, टूल है, इक्विपमेंट है या आपका फुट वेयर है, आप उनको भी टू परसेंट Formalin सोल्यूशन के साथ डिसइंफेक्ट कर सकते हैं। Then working corridor, working corridor के लिए आप एक लीटर इंडस्ट्रियल Formalin ले लीजिए फोर्टी परसेंट, उसको दस लीटर पानी में मिक्स करके हंड्रेड मीटर क्यूब एरिया में आप इजीली उसे स्प्रे कर सकते हैं और रूम को आप आठ से दस घंटे बंद कर दीजिए। याद रखिए रूम में एंट्री से पहले आपको उसे वेंटिलेट करना है, अदरवाइज ये इरिटेटिंग है, इरिटेटिंग नेचर है Formalin का। नेक्स्ट है Potassium permanganate. Potassium permanganate एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है जिसे हम डिसइंफेक्टेंट की तरह यूज़ करते हैं उसी उसकी इसी प्रॉपर्टी को। और ये हाइपोक्लोराइड से भी पहले यूज़ होता था वाटर, ड्रिंकिंग वाटर में, और मार्केट में ये अवेलेबल है इजीली। एक ग्राम के पैकेट तो आपको हर मेडिकल स्टोर में मिल जाते हैं इसके। इनको हम फ्रूट्स और वेजिटेबल को वॉशिंग के लिए भी यूज़ करते हैं। इसका जो सोल्यूशन है one to five percent solution as a disinfectant use करते हैं। Mushroom industry में जो सबसे इसका ज़्यादा यूज़ है वो है हम इसको कॉम्बिनेशन में यूज़ करते हैं Formalin के साथ, और जो ब्लास्ट के नाम से बहुत ज़्यादा फेमस है। अभी हमने ब्लास्ट करना है। ब्लास्ट में क्या होता है, हम थर्टी फाइव एम एल Formalin लेते हैं और टेन ग्राम Potassium permanganate लेते हैं पर क्यूबिक मीटर के हिसाब से। आपकी एक क्यूबिक मीटर स्पेस में हम थर्टी फाइव एम एल Formalin और दस ग्राम उसमें Potassium permanganate ऐड करते हैं और इसे हम बेसिकली फ्यूमिगेशन कहते हैं। इसे फ्यूमिगेशन करने से पहले आपको जो मशरूम का Growing रूम है उसकी जो सारी ओपनिंग्स है उसको बंद कर देना है, सरफेस को वेट कर लेना है, खुद प्रोटेक्टिव ग्लव्स, मास्क, क्लोथिंग, ये सेफ्टी ग्लासेस ये आपने पहने होनी चाहिए, क्योंकि जैसे ही आप Formalin में के एम एन ओ फोर डाल दो तो एक ब्लास्ट होता है हल्का सा, तो इसलिए उसमें से हीट जनरेट होती है, ये जो रिएक्शन होती है उसमें से हीट जनरेट होती है। आप इसके अवॉइड करना भी, आप इसके फ्यूम्स इनहेल ना करें, सांस के साथ अंदर ना लें, और अकेले ये प्रोसीजर कभी नहीं करना। और इसे करने के बाद आप रूम को 24 आवर के लिए बंद कर दोगे, तो इसे हम क्या कहते हैं, ब्लास्ट, और बहुत ज़्यादा इफेक्टिव भी है ये।
नेक्स्ट है हमारे पास Calcium hyperchlorite और Sodium hyperchlorite. ये इन दोनों में जो एक्टिव कंपाउंड है वो है क्लोरीन, जो डिसइंफेक्टेंट की तरह यूज़ होता है। अब इसका सोल्यूशन प्रिपेयर करने से पहले हमें कुछ बातें ध्यान में रखनी है। सबसे पहले जो क्लोरीन है, ये क्लोरीन सोल्यूशन है, ये धीरे धीरे अपनी स्ट्रेंथ लूज़ कर देता है, तो हमें ये हमेशा जब भी यूज़ करना है ये फ्रेशली बनाना है। आप जो सोल्यूशन, जो लिक्विड्स वाटर यूज़ कर रहे हैं उसमें कोई भी ऑर्गेनिक मैटर नहीं होना चाहिए, क्योंकि क्लोरीन उस ऑर्गेनिक मैटर के साथ रिएक्ट करके अपनी एक्टिविटी लॉस कर देता है। तीसरा, वन रेशो टेन, अगर आप one ratio ten bleach solution use करते हैं तो वो कास्टिक का काम करता है, तो आप इसके डायरेक्ट कांटेक्ट में या आपकी आईज या आपकी स्किन इसके डायरेक्ट कांटेक्ट में ना आए। जो ब्लीच सोल्यूशन है ये क्लोरीन गैस रिलीज करता है, तो इसको आप वेंटिलेटेड कमरे में बनाएं और इसको बनाने के लिए हमेशा प्लास्टिक कंटेनर ही यूज़ करें, क्योंकि ये क्रोजिव होने के कारण किसी भी मेटल को रस्ट क्रोजन कर देता है, किसी भी मेटल की क्रोजन कर देता है। अब इसकी मार्केट में दो कंसंट्रेशन अवेलेबल हैं, एक जो 70% जिसमें क्लोरीन होती है, दूसरा जिसमें 30% एक्टिव क्लोरीन होती है। तो अगर आप वन जिसमें 70% एक्टिव क्लोरीन है उसको आप अगर वन रेशियो टेन सोल्यूशन बनाना है तो सेवन ग्राम पर लीटर में ऐड करेंगे, और अगर वन रेशियो हंड्रेड बनाना है सोल्यूशन तो उसे आप seven gram in ten litre use करेंगे। सेम अगर आपके पास Bleaching Powder में थर्टी परसेंट एक्टिव क्लोरीन अगर आपने परचेज किया है तो आप 16 ग्राम पर लीटर में यूज करेंगे, 16 ग्राम पर लीटर में यूज करेंगे अगर वन रेशियो टेन सोल्यूशन बनाना है। और अगर आप वन रेशियो हंड्रेड सोल्यूशन बनाना चाहते हो थर्टी परसेंट एक्टिव क्लोरीन का, तो आप 16 ग्राम टेन लीटर में ऐड करोगे। तो ये उसका सोल्यूशन है। सिमिलरली Sodium hyperchlorite भी मार्केट में ब्लीच के नाम से अवेलेबल है। ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम डिसइंफेक्टेंट है, वायरस, बैक्टीरिया, फंगाई, माइकोबैक्टीरियम इन सब पे काम करता है, बट ये बैक्टीरियल स्पोर और प्रायंस को किल नहीं करता। Calcium hyperchlorite अब मोस्टली जो जब Calcium hyperchlorite है ये ऑक्सीडाइज करता है, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को रिएक्ट करता है। देन जो क्लोरीन है बेसिकली 7000 ppm तक वाटर में सॉल्यूबल है और ये वाटर के साथ रिएक्ट करके हाइपोक्लोरस एसिड प्रोड्यूस करता है, और हाइपोक्लोरस एसिड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डिसइंफेक्टेंट है देन क्लोराइड के, मोर पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग ऑक्सीडाइजर है और डिसइंफेक्टेंट है देन हाइपोक्लोराइड के।
और but hypochlorous acid is extremely unstable और इजीली कह लो ये कन्वर्ट हो जाता है। Then जो सबसे ज़्यादा, जैसे अभी मैंने बताया भी आपको, मार्केट में सबसे ज़्यादा जो एक्टिव है वो है Sodium hyperchlorite, आप इसे यूज़ कर सकते हैं, मार्केट में अवेलेबल है। आपके पास Calcium hyperchlorite भी, जो Calcium hyperchlorite जिसे हम Bleaching Powder बोलते हैं, वो आपको सॉलिड फॉर्म में मिलता है, और Sodium hyperchlorite जो मार्केट अवेलेबल है ये लिक्विड फॉर्म में है। तो इसमें से आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है Hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide एक वर्सेटाइल डिसइंफेक्टेंट है। ये कई इन्वायरमेंट मैट्रिसेस में यूज़ कर सकते हैं, एयर में, वाटर में, वेस्ट वाटर में, सरफेसेस पे, सॉइल में, कई कई मैट्रिसेस में हम इसे यूज़ कर सकते हैं। ये इंडिविजुअली काम करता है और इसको आप मिक्सचर में भी दूसरे दूसरों डिसइंफेक्टेंट के साथ यूज़ कर सकते हैं। बट Hydrogen peroxide ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है क्लोरीन और क्लोरीन डाइऑक्साइड से। Hydrogen peroxide टिपिकली मार्केट में थ्री परसेंट Hydrogen peroxide की कंसंट्रेशन हमें मिलती है, जिसे हम यूज़ कर सकते हैं एज ए डिसइनफेक्टेंट। आप इसे डाइल्यूट करके भी पॉइंट फाइव परसेंट कंसंट्रेशन इसकी यूज़ कर सकते हैं। पॉइंट फाइव परसेंट कंसंट्रेशन के लिए आप टू पॉइंट फाइव पार्ट वाटर के और point five part three percent hydrogen peroxide का आप यूज़ कर सकते हैं। Hydrogen peroxide आप यूज़, जो मेरी रिकमेंडेशन है, ये आप तब करें जब आपकी, आपको लगे भी फार्म में बैक्टीरियल इन्फेक्शन आने के चांसेस हैं, क्योंकि ये बैक्टीरिया के अगेंस्ट बहुत अच्छा वर्क करता है। बट इसको मशरूम के ऊपर ना यूज़ करें, सिर्फ मशरूम एरिए को सैनिटाइज करने के लिए यूज़ करें, to kill the spores of bacteria. Next है quaternary ammonium compound. Quaternary ammonium compound basically living system में एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनकी एक स्ट्रॉन्ग एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी है। इसके बहुत सारा कह लो food industry, health care industry, cleaning, sanitising, disinfecting हमें मिलते हैं। इवन बहुत अगर आप देखें तो मार्केट में जितने भी फॉर्मूले हैं जो आजकल हम हैंड सैनिटाइज़र में भी यूज़ करते हैं, उसमें भी ये यूज़ होते हैं क्वाटनरी अमोनियम कंपाउंड। इनकी टॉक्सिसिटी बड़ी लो होती है और ये सरफेक्टेंट, सरफेस एक्टिव एजेंट की तरह भी काम करते हैं। जो सबसे कह लो सरफेस एक्टिव एजेंट्स होते हैं क्वाटनरी अमोनियम कंपाउंड के, ये बेसिकली प्रोटीन्स को डीनेचर करते हैं और माइक्रो ऑर्गेनिज्म को डिस्ट्रॉय करते हैं।
प्रोटीन डीनेचर को, प्रोटीन जो सेल बाउंड प्रोटीन्स हैं उनको डीनेचर करके माइक्रो ऑर्गेनिज्म डिस्ट्रॉय कर देते हैं। इसलिए आजकल जितने भी डिसइनफेक्टेंट जो हैंड सैनिटाइज़र आए उनमें भी ये यूज़ होते हैं। और सबसे जो कॉमन है इसमें वो बेंजलकोनियम क्लोराइड है, बेंजिथोनियम क्लोराइड है, methyl benzethonium chloride, then cetyl pyridine chloride. ये आपको फॉर्मुलेशन में मिल जाते हैं ज़्यादातर, बट इजीली ये कैसे रेडली अवेलेबल होंगे, कुछ कंपनीज हैं जो इनका सोल्यूशन सेल करती हैं। तो आप मशरूम में डायरेक्टली इसे नहीं यूज़ करते, ये सिर्फ आप सैनिटाइजिंग की तरह यूज़ कर कर लोगे, स्प्रे रूम सैनिटाइजेशन में आप यूज़ कर लोगे, ये बैक्टीरिया को भी किल कर देता है। नेक्स्ट है आपका body X mixture. Body X mixture ये कॉपर सल्फेट और लाइम का मिक्सचर है। हम वन परसेंट अगर बॉडी एक्स मिक्सचर बनाना है आपको, one percent body X mixture बनाना है तो आप एक ग्राम कॉपर सल्फेट लेंगे, एक या कह लो एक के जी कॉपर सल्फेट लेंगे, एक के जी आप क्विक लाइम लेंगे और उसको हंड्रेड लीटर वाटर में डिसॉल्व कर देंगे। तो आपके पास क्या आ जाएगा, one one percent body X mixture आ जाएगा। अब इसको प्रिपेयर कैसे करते हैं, आपने कॉपर सल्फेट मार्केट में इजीली अवेलेबल है, आप कॉपर सल्फेट लेंगे, उसको क्रश करेंगे, उसको 50 लीटर पानी में डिसॉल्व कर लेंगे प्लास्टिक बकेट में। ऐसे ही आप लाइम बनाएंगे, चूना, चूने का पानी बेसिकली, उसको आप 50 लीटर पानी में बना लेंगे। एक किलो चूना लेके उसको 50 लीटर पानी में डिसॉल्व कर लेंगे और उसका पानी ले लेंगे। दोनों को स्लोली स्लोली मिक्स करेंगे किसी भी लकड़ी के साथ और आपके पास जो चीज़ बन जाएगी वो है body X mixture. Body X mixture भी एक स्ट्रॉन्ग डिसइंफेक्टेंट है, बट इसको जैसे ही आपने प्रिपेयर इसका मिक्सचर प्रिपेयर किया तो उसकी आपने एसिडिक रेंज चेक करनी है, उसको आपने न्यूट्रल करना है, उसका पीएच सेवन लेके आना है। अगर ये एल्कलीन है तो इसमें थोड़ा सा लाइम सोल्यूशन मिक्स करेंगे ताकि इसकी एसिडिक रेंज कम हो जाए, ठीक है। तो इसको आपने न्यूट्रल लेके आना है। इसको यूज़ करने से पहले आप इसे फिल्टर कर लेंगे और इसे यूज़ करेंगे। जो लास्ट है डिसइंफेक्टेंट वो है Sodium Chloride. Sodium Chloride कह लो कोई इतना स्ट्रॉन्ग डिसइंफेक्टेंट नहीं है। Sodium Chloride बेसिकली जो घर में घरों में हम नमक यूज़ करते हैं, मैं उसकी बात कर रहा हूँ Sodium Chloride की। ये अगर आप इसका सैचुरेटेड सोल्यूशन कहीं पे भी डाल देंगे तो ये वहाँ पे ही स्पोर किल कर देगा। इसको हम डोर्स पे थोड़ा डाल लेते हैं ताकि आपके पैरों में जो स्पोर लगे हुए हैं चप्पलों में या कहीं पे भी रूम के आउट अंदर बाहर जाते समय, तो वहाँ पे ये उनको डीनेचर कर दे इसका सैचुरेटेड सोल्यूशन। सो ये आ, हमारे पास डिसइनफेक्टेंट हैं जो मार्केट में अवेलेबल हैं, मैं इन्हें रिपीट करूंगा। सबसे पहले हमारे पास formalin, then potassium permanganate, calcium hypochlorite, sodium hypochlorite, hydrogen peroxide, quaternary ammonium compound, Bordeaux mixture and sodium chloride. Disinfectant use करने से पहले एक बात का ध्यान रखें, कभी भी अगर आपने डिसइनफेक्टेंट यूज़ करना है तो किसी की रिकमेंडेशन के बिना यूज़ ना करें। Calcium hypochlorite, Sodium hyperchlorite या कोई भी ऐसा डिसइनफेक्टेंट जो आप यूज़ कर रहे हैं और डायरेक्ट कांटेक्ट में आता है अगर आपके मशरूम के, तो वो उसको इफेक्ट कर सकता है। बिना नॉलेज के किसी भी डिसइनफेक्टेंट को डायरेक्टली यूज़ ना करें। पहले डिसइनफेक्टेंट के बारे में समझें, पहले प्रॉब्लम के बारे में समझें, फिर आप डिसइनफेक्टेंट को यूज़ करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो काइंडली शेयर इसे ज़रूर करें। Thank you.